हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel hashtag creative arti porwal में। दोस्तों मैं हूं आरती और आज मैं ऐसे स्टेट की बात करूंगी जिसके लिए कई दिन से कैंडिडेट्स या छात्र मुझसे क्वेश्चन कर रहे थे कि मैम इस स्टेट का बताइए, इसके बारे में काउंसलिंग मॉपअप राउंड और कट ऑफ के बारे में बताइए। तो आज मैं बिहार के बारे में बात करने वाली हूँ। लेकिन दोस्तों इसके पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके आगे जो बेल आइकन का बटन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि सारी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर भी करिएगा। तो चलिए दोस्तों आज हम बिहार की बात करेंगे। गवर्नमेंट ऑफ बिहार ने एक नोटिस निकाला है Bihar combined entrance competitive examination board करके। दोस्तों आपको बता दूं अभी जो रिसेंटली नोटिस आया है वो सेकंड काउंसलिंग से रिलेटेड आया है। अगर आपको बताएं कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और एडमिशन की जो पूर्व निर्धारित तिथि थी 23 दिसंबर से 24 दिसंबर सेकंड काउंसलिंग की, उसको बढ़ाकर 23 दिसंबर से 26 दिसंबर कर दी गई है। तो दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट नोटिस है कि आपको सेकंड काउंसलिंग में जो सीट आवंटन में विलंब हुआ है, जो सीट मैट्रिक्स अभी तक नहीं उन्होंने निकाला है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की जो तिथि थी उसको बढ़ा दी गई है, क्योंकि जब तक सीट मैट्रिक्स नहीं आएगा तो उन्होंने तब तक उसकी जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और एडमिशन की डेट है वो बढ़ा दी है। तो अब आप आराम से 23 से जो शुरू हुई थी 26 दिसंबर तक अपने डॉक्यूमेंट वेरीफाई करा सकेंगे। उसके बाद आ, सभी संस्थानों का जो फीस स्ट्रक्चर है वो वेबसाइट पर उपलब्ध है। अभ्यर्थियों को हित में निर्णय लिया गया है। जिन अभ्यर्थियों का सीट आवंटन सरकारी संस्थानों में हुआ है वो उक्त संस्थान की नामांकन जो है की निर्धारित राशि है वहां पर नकद जमा कर सकते हैं। और जो निजी संस्थान है यानी प्राइवेट कॉलेज हैं उनमें सेकेंड राउंड काउंसलिंग में जिन अभ्यर्थियों का सीट अलॉटमेंट हुआ है उन्हें नामांकन लेना है तो वे अपने साथ संबंधित संस्थान के शुल्क के अनुसार टोटल राशि ऑनलाइन स्थानांतरण करेंगे या उक्त राशि का बैंक ड्राफ्ट लेकर नामांकन के समय जमा करेंगे। फिर आपको बता दूं सेकेंड राउंड की जो काउंसलिंग है इसमें अपग्रेडेशन का ऑप्शन नहीं होगा। अभ्यर्थी को सीट आवंटन के अनुसार नामांकन लेना है। वैसे अभ्यर्थी जिनको नामांकन नहीं लेना है उन्हें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हेतु तो रिपोर्टिंग सेंटर पर जाने की आवश्यकता नहीं है। तो दोस्तों ये उन्होंने अभी जो न्यूज़ निकाली है रिसेंटली मैं आपको बता रही हूँ। इसके बाद हम दूसरी न्यूज़ की बात करेंगे। उसमें उन्होंने निकाला है कि जैसे अगर आपको बता दूं मॉपअप राउंड काउंसलिंग के बारे में इंपॉर्टेंट नोटिस निकाली है Bihar combined entrance competitive examination board में। अब ध्यान से सुनिएगा कि जो फ्रेश ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है and submission of application form are invited from such qualified, eligible and interested NEET 2020 candidates for appearing in the mop-up round offline counseling of undergraduate medical admission counseling who are not admitted in any medical or dental college of the vacant, vacant seat of government private medical dental college of Bihar.
after admission on the basis of UGMAC 2020 online second round counselling from 23 दिसंबर से 24 दिसंबर, जो अब 23 से 26 हो गई है। तो दोस्तों मतलब मॉपअप राउंड में आपको फ्रेश रजिस्ट्रेशन कराना ही कराना है। अगर आपको कोई भी सीट, कोई भी who are not admitted any medical, जो किसी भी एमबीबीएस या डेंटल या किसी भी कॉलेज में अभी जिन्होंने एडमिशन नहीं लिया है वैकेंट सीट के थ्रू, उनको फ्रेश रजिस्ट्रेशन कराना है मॉपअप राउंड के लिए। ठीक है दोस्तों, वो on the basis of second round counselling. ठीक है, मतलब फर्स्ट राउंड काउंसलिंग जो सेकंड राउंड काउंसलिंग में, जिन्होंने अपना वेरिफिकेशन या ये भी नहीं कराया है, वो भी उनको fresh registration mop up round के लिए कराना होगा। Eligibility criteria and instruction and other details are available in the prospectus of UGMAC 2020, which can be downloaded from the board's website. आप वेबसाइट से इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया डाउनलोड कर सकते हैं, उसके बारे में भी मैं आपको भी बता दूंगी। Those candidate who are submitted in any government private medical dental college of India are not eligible for mop up round counselling. जो कैंडिडेट एडमिट हो चुके हैं, जिन्होंने एडमिशन ले लिया है किसी भी राउंड में, उन्हें मॉपअप राउंड में नहीं पार्टिसिपेट करना है। और those candidate who have already duly submitted the online application from earlier uh, for UGMAC 2020 and are not admitted in any government private medical dental college are interested to take uh, part in mop up round on the basis of, तो उनको जो है फ्रेश रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा और duly submit the application form with require fee. ठीक है दोस्तों, जिन्होंने अभी तक एडमिशन नहीं लिया है किसी भी कॉलेज में फर्स्ट राउंड या सेकंड राउंड के थ्रू, या उन्हें कोई सीट नहीं मिली है, वो मॉपअप राउंड में फिर से फ्रेश रजिस्ट्रेशन करा सकेंगे और जो फी है वो सबमिट कर सकेंगे। जो सीट मैट्रिक्स है इसका सेकेंड राउंड की counselling will be available on board's website from twenty fifth December. ठीक है, सेकंड राउंड की काउंसलिंग पर जो सीट मैट्रिक्स बचेगा यानी मॉपअप राउंड के लिए, वो 25 दिसंबर यानी कल जो है आपको वेबसाइट पर दे दिया जाएगा। ठीक है, इसके बाद जो है 27 दिसंबर को सुबह 10 बजे तक ये मॉपअप राउंड की काउंसलिंग जो है स्टार्ट होगी। The detail of programme process fee etcetera has been uploaded on the board's website. इसकी वेबसाइट पर ये सब कुछ आपको दे दिया जाएगा। The concern candidates are required to download the details and go through it and complete the process accordingly as per the details of above advertisement for attending the mop up counselling. ठीक है, तो इस मॉपअप काउंसलिंग के जो इम्पोर्टेंट नोटिस है इसको ध्यान से पढ़ लीजिए, चाहे तो आप वेबसाइट से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, अब मैं आपको बताती हूँ इसका क्या पहले प्रोसेस था। तो चलिए देखते हैं कि fresh online registration and submission of application form are invited from such qualified, eligible and interested NEET candidates for the mop up round. ये पहले तो आप ये समझ लीजिए, ये ऑफलाइन काउंसलिंग है जो मॉपअप राउंड की है। ठीक है, who are admitted in any medical dental college on the vacant seat of government private medical dental college Or after admission on the basis of online second round counselling जो 23 से 24 दिसंबर के बीच में होनी है, यानी अब 26 दिसंबर करा दी गई है वेरिफिकेशन की डेट। तो इसके बाद देखिए जब सेकंड राउंड का ये वेरिफिकेशन का राउंड हो जाएगा 26 दिसंबर तक, उसके बाद आपका जो है सीट मैट्रिक्स हो आएगा। सीट मैट्रिक्स के बाद जो Mop Up Round स्टार्ट होगा तो उसके लिए आप ये समझ लीजिए कि जिनको आ, सीट मिल चुकी है, जो एडमिशन ले चुके हैं, उनको Mop Up Round में आ, जो है पार्टिसिपेट नहीं करना है। लेकिन जिनको कोई सीट नहीं मिली है वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं अपना फ्रेश रजिस्ट्रेशन करा के, और उन्हें फ़ी भी फिर से सबमिट करनी पड़ेगी, ठीक है। या जिन्होंने पार्टिसिपेट किया था फर्स्ट एंड सेकेंड राउंड की काउंसलिंग में लेकिन उनको कोई सीट नहीं मिली थी, वो अपना Mop Up Round में फ्रेश रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। Eligibility criteria, instruction and other details are available in the prospectus. ये सब मैं आपको पॉइंट्स पहले ही बता चुकी हूँ, इसमें कोई भी फेरबदल नहीं हुआ है, केवल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की जो डेट है वही बढ़ाई गई है। तो सीट मैट्रिक्स तक वही प्रोसीजर है। इसके बाद जो procedure for online submission of application form, जो इसका प्रॉस्पेक्टस काउंसलिंग फी है, ये जो है कैन बी डाउनलोडेड, आप ऑनलाइन जो डाउनलोड कर सकते हैं वेबसाइट से क्लिक करके। इसके बाद इसमें जो स्टेप्स है वो आपको पता ही है। पहला step registration, step two personal information, step three upload photo and signature, step four educational information, step five preview and your application, step six है पेमेंट एंड काउंसलिंग फी। और uh, इसके बाद जो uh, इसका स्टेप सेवन होगा उसमें आप करेंगे जो पेमेंट करेंगे वो आप बाय बैंक चालान करेंगे, ठीक है, पेमेंट बाय बैंक चालान। उसके बाद ऑनलाइन पेमेंट का भी इसमें ऑप्शन है और काउंसलिंग फी। इसके बाद फर्स्ट स्टेप जो सेवन्थ स्टेप करेंगे उसमें डाउनलोड करेंगे पार्ट ए एंड बी जो दिया हुआ है उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं यानी पेमेंट का। फिर नोट दिया the candidate are required to fill up the reservation category very carefully taking into consideration the reservation policy rules categories as specified and applicable in the state of Bihar on or before the date of starting the process of online submission of the prescribed application from NEET. और जो नीट से specified applicable state of Bihar के लिए है कंसीडर किया जाएगा, उसी का सबमिशन आपको करना है, वही कैंडिडेट कर पाएंगे। और इसमें कोई भी बोर्ड रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा अगर आपको इरप्शन पाया जाता है, ठीक है। और इसके बाद आपको जो जो डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे, original admit card, original score card, passing certificate, marksheet, photocopy six all the certificate document in original, Aadhaar card, any other document जो भी आपको, अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, ईडब्ल्यूएस या OBC. Fresh registration and submission dates for mop up round आप क्या है ये समझ लीजिए, बहुत ही मेन चीज है। जब फ्रेश रजिस्ट्रेशन अगर आपको कराना है तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो इसका स्टार्ट हो चुका है तेईस दिसंबर से।
क्लोजिंग डेट इसकी 25 दिसंबर है 10 बजे तक, शाम को रात में आप करा सकते हैं। उसके बाद uploading of roll number wise list of candidates who are admitted through UGMAC first and second round counselling, ये भी 25 दिसंबर है। अपलोडिंग ऑफ सीट मैट्रिक्स, ये भी 25 दिसंबर है। Last date of payment through net banking, ये भी 25 दिसंबर है रात को 12 बजे तक। फिर publication of merit list, mop up round की जो मेरिट लिस्ट है वो 26 दिसंबर को आएगी। इसके बाद date of uploading of updated seat matrix ये 27 दिसंबर है। Proposed date of offline counselling mop up round 27 दिसंबर से 29 दिसंबर, ठीक है। इसके बाद इतना सब कुछ होने के बाद जो काउंसलिंग प्रोसेस है वो 27 से 29 दिसंबर तक चलेगा। For all the process related to submission of online application form, candidate are advise to click on the link online application portal of UGMAC 2020। इसके बाद आप जो कैंडिडेट जो पार्टिसिपेट करेंगे इसमें मेडिकल, डेंटल या बीवीएससी किसी भी चीज़ के एडमिशन के लिए all candidates who want to appear in counselling उनको डिमांड ड्राफ्ट देना पड़ेगा, ठीक है। आ, जो डिमांड ड्राफ्ट है वो आप 12 लाख का देंगे, ठीक है। इसके बाद जो 12 लाख रुपए का डिमांड ड्राफ्ट देंगे फॉर ये प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस के लिए है, और पचास हजार रुपये आपका जो है ये गवर्नमेंट के लिए। तो दोस्तों ये याद रखिएगा कि आपको डेंटल कॉलेज में अगर एडमिशन लेना है तो पचास हज़ार, और अगर आपको प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लेना है एमबीबीएस के लिए तो 12 लाख है। ये all candidate who want to appear in counselling for admission of private medical dental college की, प्राइवेट मेडिकल डेंटल कॉलेज की इन्होंने फी बता दी है। इसके बाद आपका आता है डिमांड ड्राफ्ट के रूप में दे होगी, और ये सब नोटिस इसकी वेबसाइट पे दी हुई है। और <clears throat> ये पटना, जो पटना में है इसका controller of examination B C E C E board वहाँ से होगा। और इसके बाद चेक से जो लास्ट इसकी डेट है 30 दिसंबर है, फिर चेक से दे सकते हैं। फिर controller of examination reserves to write the amend and rectify any of the condition of prospectus before the mop up round counselling UGMAC 2020। तो दोस्तों ये पूरी न्यूज़ थी बिहार की, क्या क्या इसमें चेंजेस आए, इंपॉर्टेंट नोटिस भी बता दी मैंने आपको मॉपअप राउंड की जो निकाली गई है। सेकंड काउंसलिंग से रिलेटेड जो आवश्यक सूचना अभी अभी आई है इसकी वेबसाइट पर वो भी मैंने आपको बता दी। तो दोस्तों ये बिहार की पूरी न्यूज़ है। अगर आपको ये न्यूज़ अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। Thank you.